Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. आप में से काफी लोग मुझसे रिक्वेस्ट कर रहे थे कि सर आरबीआई का इस वीक का जो हमारा सैंपल आता है, uh, जो फीडबैक आप शेयर करते हो वो इस वीक आपने शेयर नहीं किया। मैंने आपको पहले भी बताया था कि मैं उसको तभी शेयर करता हूँ जब मुझे कोई ऐसी गलती मिलती है जो मुझे लगता है कि लार्जर स्टूडेंट्स करते हैं और ऐसी गलतियाँ अक्सर आपको लोगों की इवैल्यूएशन में देखने को मिल जाती है। तो यहाँ पर फिर आज मैं आपके साथ एक इवैल्यूएशन शेयर करूँगा जो कि मेरा एक स्टूडेंट है, राहुल नाम है उसका, बहुत ही अच्छा लिखता है वो। मैंने उसके बहुत सारे आंसर्स चेक किए हैं और सभी आंसर्स उसके बहुत मुझे अच्छे लगते हैं और काफी इंप्रूवमेंट हुआ है जब से उसने लिखना शुरू किया है और लगातार वो अपने आंसर शेयर करता है। तो मैं देखता हूँ कि कंसिडरेबल इंप्रूवमेंट दिखता है इन हिज परफॉर्मेंस। बट इतना लिखने के बावजूद भी एक बहुत ही सिंपल से क्वेश्चन पे उसने एक बड़ी बड़ी गलती की। मैं वो वाला फीडबैक आज आपके लिए लेकर आया हूँ। तो उस फीडबैक को बहुत ध्यान से देखें और उसमें की हुई गलती को जरूर नोट डाउन करें सो that कि उसके अकॉर्डिंगली आप अपने आंसर्स को जब भी आप लिखोगे तो आप इंप्रूव करो। ठीक है, इसके अलावा अगर डिस्क्रिप्टिव सेक्शन का आप मेरा प्रोग्राम ज्वाइन करना चाहते हो जहाँ पर इवैल्यूएशंस आप मेरे देखना चाहते हो या मेरे जो लोगों जो और स्टूडेंट्स लिखते हैं उनके इवैल्यूएशंस को भी देखना चाहते हो, प्लस मेरा आप वन टू वन फीडबैक लेना चाहते हो तो आप डेफिनेटली मेरे प्रोग्राम को कंसिडर कर सकते हो। मैं उसका डिस्क्रिप्शन में लिंक शेयर कर दूँगा, राइट। तो अब मैं आपको साथ वो फीडबैक शेयर कर रहा हूँ। Do go through it in very detail और ध्यान से समझने की कोशिश करें कि इस क्वेश्चन में क्या गलत।
Moving on to your second answer Rahul, तो सेकंड आंसर आपने जो अटेम्प्ट किया है that is on ERG theory. तो ईआरजी थ्योरी में देखते हैं आपने क्या कहा है। तो मैस्लो की स्पेलिंग गलत है इस पूरे आंसर में, तो वो आप थोड़ा ध्यान रखना। According to Maslow every individual has a set of needs, बिल्कुल सही है। और उन्होंने पाँच नीड्स के बारे में बात की थी जो आपने यहाँ पे बता दिया है। और आपने ये भी बताया कि वो एक हिरारिकल ऑर्डर में अरेंज्ड था, तो वो भी पॉइंट बिल्कुल सही है। इसके साथ आपने ये भी कहा कि एक ऑर्डर खत्म होने के बाद ही आप अगले ऑर्डर पे जा सकते हो, ये भी पॉइंट सही था। The theory was remarkable and simple, became very popular, right, and it provided a background to many other theories. ये अच्छा पॉइंट लिखा है कि इसने काफी सारे थ्योरीज को मौका दिया और काफी सारे थ्योरीज इसके ऊपर बिल्ड किए गए और इसी वजह से ये फाउंडिंग थ्योरी भी कहलाती है। अच्छा स्टार्ट है, बहुत अच्छा स्टार्ट है, एक सिंपल इंट्रोडक्शन है। अब मैस्लो की आपने बताया कि like any other theory Maslow theory was also criticised because of rigid structure. Obviously Maslow की जो थ्योरी थी वो काफी रिजिड थी, हिरारिकल थी और वो एक हिरारिकल स्ट्रक्चर में मूव करती थी जो कि शायद रियल वर्ल्ड पे इतना एप्लीकेबल नहीं है। Very good. उसके बाद आप लेवल ऑफ नीड की बात करते हो तो मैस्लो ने कहा कि एट अ गिवन टाइम कोई एक ही लेवल सेटिस्फाई होता है और उसके बाद आप अगले लेवल पे मूव करते हो, बट कि the notion was not correct for individual who have multiple needs at one given time. सही है। और आप यहाँ पे ये भी लिख सकते थे कि इन रियल वर्ल्ड या प्रैक्टिकली एक इंडिविजुअल मल्टीपल नीड्स के साथ ही चलता है। Okay, considered human behaviour universal. One of the major criticism of this theory was that assumption that all the individuals were set of the need and same order, but ऐसा नहीं है, बिल्कुल सही। इसमें एक और आप चाहो तो पॉइंट कभी भी आए तो आप लिख सकते हो कि वो मैस्लो कभी एम्पेरिकली टेस्टेड नहीं था, कभी इस थ्योरी को ना एम्पेरिकली टेस्ट नहीं किया गया कि कोई डाटा लेके इस पर रिसर्च की गई हो, वो नहीं हुआ था।
On the premise of these criticism, ये अच्छा आपने लिखा है कि प्रीमाइस ऑफ these criticism, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट था कि क्रिटिसिज्म के ऊपर जो है एल्डरफर ने कहीं ना कहीं मैस्लो को यूज करके अपना एक थ्री फैक्टर मॉडल बना के, जिसको हम ईआरजी थ्योरी, एग्जिस्टेंट रिलेटेडनेस और ग्रोथ मॉडल कहते हैं। और ठीक है, सोशल नीड, और उन्होंने अब इसमें ओके, यहाँ पे थोड़ा सा गड़बड़ क्या हो गया मैं आपको बताता हूँ। क्वेश्चन क्या था? क्वेश्चन था कि मॉडिफाई किस तरीके से किया। आपने क्या बता दिया है यहाँ पे, आपने ये बता दिया कि एल्डरफर के बेनिफिट्स क्या हो गए। क्वेश्चन में ये तो पूछा ही नहीं गया था कि एल्डरफर की थ्योरीज के बेनिफिट क्या हुए। जैसे लो रिजिडिटी हो गई तो ठीक है, मल्टीपल लेवल ऑफ नीड जो है वो रिड्यूस हो गए, या फ्रस्ट्रेशन रिग्रेशन को आपने यहाँ पे यूज किया है। बट एग्जैक्टली अगर देखा जाए तो क्वेश्चन ये कहता था कि मॉडिफिकेशन जो की गई वो किस तरीके से की गई, वहां पर आपको एक्सप्लेनेशन देना था। मतलब आपको ये तीनों स्टेजेस समझाने थे कि उन्होंने एग्जिस्टेंस में क्या क्लब किया, क्या सोचकर किया, रिलेटेडनेस में कैसे क्लब किया और क्या सोचकर किया, ग्रोथ में कैसे किया, उसको क्या सोचकर किया, वहां पे गलत हो गया। आप यहाँ पर आप एडवांटेजेस ऑफ द मॉडल बता गए हो, क्वेश्चन में एडवांटेज पूछा ही नहीं गया। Hence it can be said that ये क्वेश्चन गलत डायरेक्शन में चला गया, यहां तक तो बहुत सही आया था इस पॉइंट तक, उसके बाद जो आपने नीचे लिखा ना वो गलत लिख दिया आपने, क्वेश्चन कुछ और था आपने कुछ और लिख दिया। ठीक है, I will give four out of ten, but ये आंसर गलत ही हो गया एक तरह से देखा जाए तो ना, क्योंकि क्वेश्चन कुछ और कह रहा था कि आपने मॉडिफाई किस तरह से किया वो बताना था ना, कि मैंने कभी ये नहीं पूछा कि ईआरजी ने किस तरह से मैस्लो के क्रिटिसिज्म को दूर किया, वो चीज यहाँ पे कभी भी क्वेश्चन में नहीं पूछी गई है। यहाँ पे से पूछा गया कि मॉडिफाई किस तरह से किया गया थ्योरी को, तो वो पॉइंट आपने कहीं ना कहीं गलती कर दी है। तो I hope कि आपको मेरा पॉइंट समझ में आ गया हो, और थैंक्स राहुल, आई होप कि ये फीडबैक आपको हेल्प करेगा। थोड़ा ध्यान दें, हमेशा मैं हमेशा देखता हूँ राहुल आपका एक पैटर्न है, आप लिखते हो तो बहुत अच्छा लिखते हो, या फिर आप, मैं क्या पैटर्न ऑब्जर्व करता हूँ, मैं ये देखता हूँ कि आप बिल्कुल ही रॉन्ग कर देते हो कोई आंसर ना, कोई बिल्कुल, या तो वो आप मतलब वन और जीरो में लिखते हो आप, या तो बहुत सही लिख रहे हो या बहुत रॉन्ग लिख रहे हो, तो ये थोड़ा सा कहीं ना कहीं गड़बड़ हो जाएगा, क्योंकि अगर किसी पर्टिकुलर एग्जाम वाले दिन आप किसी जीरो में चले गए तो गड़बड़ हो जाएगी, अगर वन में आ गए तो बहुत अच्छा हो जाएगा। तो ये थोड़ा सा हमें बैलेंस बना के चलना पड़ेगा, we can not go completely wrong on answers, right. तो I hope this will help you, kindly go through the feedback and then also write the next week answers. Thank you.